Good morning class 4th. तो बच्चों सब्जेक्ट है आपका English 1, so please open your English 1 book और इसमें हम देखेंगे कि आज हम क्या करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आप मेरे साथ बुक ओपन करिए और देखिए, हम पढ़ रहे थे lesson number 4 our National Bird और our National Bird. तो इसमें हम आज क्या करने जा रहे हैं देख लीजिए। इसमें आज हम करने जा रहे हैं फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है। इसमें हमें ऑप्शन नहीं दिए हैं तो इसीलिए हमें लेसन ढंग से पढ़ना है ताकि हम इसको अच्छे से कर पाएँ। तो इसमें देख लेते हैं, फर्स्ट है dash is our National Bird, हमारी National Bird कौन है उसका नाम लिखना है। सेकंड है the peacock is most happy in the dash season, जो पीकॉक है वो खुश होती है कौन से सीजन में। टर्न द पेज। थर्ड है the female peacock is called the dash, female peacock को क्या कहा जाता है उसको हमने लिखना है। फोर्थ है the peacock has a dash voice, जो पीकॉक की आवाज़ होती है वो कैसी होती है। फाइव है the biggest enemy of a peacock is the dash, जो, अ, पीकॉक का जो सबसे बड़ा शत्रु होता है, एनिमी होता है, वो कौन होता है। सिक्स है the dash of a peacock are widely use, जो पीकॉक के, अ, क्या होते हैं जो यूज़ किए जाते हैं, तो इसे देख लेते हैं हम कॉपी में। हाँ, तो देख लेते हैं बच्चों इसको कॉपी में। तो देखिए क्लास 4th है आपकी, सब्जेक्ट जो हम कर रहे हैं वो है English 1। डेट है आज thirtieth July 2021। B part है हम कर रहे हैं इसका, फिल इन द ब्लैंक्स है, इसमें ऑप्शन नहीं दिए गए हैं, आपने लेसन ध्यान से पढ़ा है तो आप आराम से इसको कर सकते हैं। तो देखिए फर्स्ट है dash is our National Bird, तो आपको पता है हमारी National Bird कौन है, तो कौन है National Bird? पीकॉक, तो हम यहाँ पे लिख देंगे पीकॉक। सेकंड हम कर रहे हैं the peacock is most happy in the dash season, जो पीकॉक होता है वो, अ, कौन से सीजन में बहुत ज़्यादा खुश रहता है, तो कौन सा सीजन होता है? रेनी सीजन, बारिश होती है, बारिश को देख के मोर क्या हो जाता है, बहुत खुश हो जाता है। थर्ड है the female peacock is called, जो फीमेल पीकॉक होती है, जो मोरनी होती है, उसको क्या कहा जाता है, तो फीमेल पीकॉक को कहते हैं पीहन। फोर्थ है the peacock has a dash voice, जो पीकॉक होता है उसकी वॉइस कैसी होती है, उसकी वॉइस होती है श्रिल, श्रिल मतलब चुभने वाली। फिफ्थ है the biggest enemy of a peacock is the dash, जो, अ, पीकॉक का सबसे बड़ा एनिमी होता है, शत्रु होता है, दुश्मन होता है, वो कौन होता है? स्नेक, तो हम यहाँ पे लिख देंगे स्नेक।
सिक्स है the dash of a peacock are widely used. तो पीकॉक के क्या हैं जो यूज़ किए जाते हैं जनरली, बहुत सारी चीज़ों में उसको उपयोग किया जाता है। तो क्या है पीकॉक के? फेदर्स। फेदर्स मतलब पंख जो है वो बहुत सारे कामों में यूज़ किए जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो बच्चों बेटा आपका यही आज का काम है, ये आपने करना है English 1 की कॉपी में, और राइटिंग बनाएंगे बहुत सुंदर, और इसको लर्न भी करेंगे क्योंकि आपको जब एग्जाम में भी दिया जाएगा तो बिना किसी ऑप्शन के दिया जाएगा। ठीक है, तो लिखिए, समझिए और याद करिए। ठीक है, तो कर लीजिए इसे अपनी English 1 की कॉपी में अच्छी सी राइटिंग में।